नमस्कार, मैं हूं प्रिया। आज है 29 मार्च। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले आप सभी को होली की शुभकामनाएं। चलिए बढ़ते हैं सुर्खियों की ओर। बिहार में कोरोना के मिले 300 से ज्यादा मामले। विशेष नामांकन अभियान समाप्त होने के बाद भी पहली कक्षा में होगा नामांकन। राशन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करने का आखिरी है मौका। राजद नेता और कार्यकर्ताओं ने होली खेलने से किया इनकार। होली में बिहार के परीक्षार्थियों को मिली बड़ी राहत। तो चलिए बढ़ते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। आज धूमधाम से मनाई जाएगी होली। आज पूरे देश में धूमधाम से होली का त्योहार मनाया जाएगा। होली भारत का एक प्रसिद्ध त्योहार है जो आज विश्व भर में जाना जाने लगा है। यह प्रमुख रूप से भारत तथा नेपाल में मनाया जाता है। मंजीरा, ढोलक, मृदंग की ध्वनि से गूंजता रंगों से भरा होली का त्योहार फाल्गुन माह के पूर्णिमा को मनाया जाता है। मार्च का महीना जैसे होली के उत्तेजना को बढ़ा देता है। इस त्योहार में सभी की ऊर्जा देखते बनती है और होली के अवसर पर सबसे अधिक खुश होते हैं हमने बच्चों को ही देखा है। वो रंग बिरंगी पिचकारी को अपने सीने से लगाए सब पर रंग डालते और जोर जोर से होली है कहते हुए पूरे मोहल्ले में भागते फिरते हैं। राज्यपाल और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने दी होली पर्व की बधाई। बिहार समेत पूरे देश में आज होली धूमधाम से मनाया जा रहा है। वहीं होली के इस पावन मौके पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और राज्यपाल फागू चौहान ने अपना संदेश जारी किया है, जिसके तहत मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि इस त्योहार में हम सभी के घर आंगन में सदा खुशियों की बारिश होती रहे। ये त्योहार प्रेम, सद्भाव और परस्पर भाईचारे का है। होली के रंग के साथ साथ तमाम गिले शिकवे को भुलाकर सद्भाव और प्रेम के रिश्तों को मजबूत करे। वहीं राज्यपाल फागू चौहान ने अपना बयान जारी करते हुए कहा कि यह त्योहार सभी को खुशियों के सतरंगी रंग में सराबोर करता है। विशेष नामांकन अभियान समाप्त होने के बाद भी पहली कक्षा में होगा नामांकन। बिहार के लगभग सभी सरकारी स्कूल में छात्रों के एडमिशन की प्रक्रिया शुरू करवा दी गई थी। हालांकि शिक्षा विभाग की तरफ से शुरू किए गए विशेष नामांकन अभियान के बावजूद बिहार के सभी 72,000 सरकारी प्रारंभिक स्कूल में पहली कक्षा में नामांकन जारी रहेगा। शिक्षा विभाग ने यह निर्णय लिया है। शिक्षा विभाग के अधिकारियों की माने तो पहली कक्षा में नामांकन का लक्ष्य अभी पूरा नहीं हो पाया है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार की माने तो प्रवेशोत्सव के शानदार परिणाम सामने आए हैं, लेकिन पहली कक्षा में कम नामांकन चिंताजनक है। 1 अप्रैल को प्रवेशोत्सव की उपलब्धियों की विस्तृत समीक्षा वही करने वाले हैं। बिहार में कोरोना के मिले 300 से ज्यादा मामले। बिहार में कोविड-19 के बढ़ते मामलों ने एक बार फिर से स्वास्थ्य विभाग की परेशानी बढ़ा दी है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से बीते दिन के पिछले 24 घंटे में जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार कुल मिलाकर 351 मरीजों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद एक्टिव मरीजों की संख्या 1346 पर पहुंच गई है। वह जहां प्रभावित कुछ जिलों की बात करें तो सबसे ज्यादा राजधानी Patna में 129 मामले सामने आए हैं। वहीं भागलपुर में 46, अररिया में 18, गया में 14 मामलों की पुष्टि हुई है। वहीं बीते 24 घंटे में कुल मिलाकर 119 मरीज कोविड-19 से ठीक हुए हैं, जिसके बाद ठीक हुए व्यक्तियों की कुल संख्या 2,62,036 पर पहुंच गई है। वहीं बिहार राज्य में रिकवरी दर की बात करें तो ये 98.90% है।
राशन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करने का आखिरी मौका। बिहार के सभी राशन कार्ड धारकों के लिए अहम सूचना। यदि आपने अब तक अपने राशन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक नहीं करवाया है तो जल्दी करवाएं, क्योंकि 31 तारीख के बाद से ऐसा नहीं करवाने वाले राशन कार्ड धारियों के राशन कार्ड अमान्य हो जाएंगे। इतना ही नहीं, आप राशन दुकान से राशन भी नहीं ले पाएंगे। इसको लेकर खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग के सचिव विनय कुमार ने आदेश जारी किया है। उन्होंने बताया है कि वर्तमान समय में राशन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करना इसलिए जरूरी है क्योंकि आए दिन राशन के नाम पर लूट के मामले सामने आते रहते हैं, जिस पर ही अब लगाम लगाने की कोशिश की जा रही है। इसी को ध्यान में रखते हुए केंद्र सरकार के निर्देश पर राज्य के सभी राशन कार्ड धारकों को आधार से लिंक करवाया जा रहा है। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने हर दिन 50,000 कोविड टेस्ट होने का किया दावा। देश भर के कई राज्यों में कोरोना मामलों में स्वास्थ्य विभाग की चिंता बढ़ा दी है। इस बीच बिहार में भी बढ़ रहे मामलों को लेकर सरकार और स्वास्थ्य विभाग ने एक बार फिर से अपनी तैयारी शुरू कर दी है और जांच की संख्या बढ़ाई जा रही है। इसी बीच स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने हाल ही में अपना बयान जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि कोरोना की नई लहर को देखते हुए बिहार सरकार की तरफ से पूरी तैयारी कर ली है। उन्होंने दावा किया है कि बिहार में हर दिन 50,000 से ज्यादा कोरोना जांच करवाए जा रहे हैं। इसके साथ ही उन्होंने सभी लोगों से मास्क के साथ साथ सोशल डिस्टेंसिंग को अपनाने की अपील की है। 2024 तक पटनावासी कर सकेंगे मेट्रो की सवारी। राजधानी पटना में मेट्रो रेल परियोजना पर लगभग 13,365 करोड़ रुपए से अधिक खर्च होना है, जिसमें 20% बिहार सरकार और 20% केंद्र सरकार खर्च करने वाली है। बाकी 60% जापान इंटरनेशनल कॉर्पोरेशन एजेंसी से कर्ज लेकर काम किया जा रहा है। पटना मेट्रो अब अपने काम की रफ्तार पकड़ने लगी है। कॉरिडोर 2 के साथ कॉरिडोर 1 पर काम चल रहा है। नगर विकास विभाग की तरफ से कॉरिडोर के काम की लगभग चर्चा पूरी हो चुकी है। हालांकि अभी कॉरिडोर 2 पर काम की रफ्तार ने तेज गति पकड़ ली है। मीठापुर और खेमनी चक तक पहुंचने वाले रास्ते का निर्माण कार्य चल रहा है। वार्षिक त्योहार पर अब प्रमंडलीय कमिश्नर की होगी पैनी निगाह। प्रदेश के सभी जिलों के अफसरों से होली पर्व पर शांति व्यवस्था लागू करने का निर्देश प्रमंडलीय आयुक्त संजय कुमार अग्रवाल ने जारी कर दिया। इस बाबत उन्होंने कहा है कि कोरोना से सुरक्षा को लेकर तय मानकों को लागू करवाएं। इन निर्देशों में उन्होंने जनता से अपील की है कि लोग होली के समय सुरक्षा को खास ध्यान में रखें, साथ ही साथ होली के मौके पर भी नियमों का पालन जरूर करें। होली को ध्यान में रखते हुए प्रमंडलीय आयुक्त ने सभी जिलों के डीएम, एसपी और एसपी और अन्य अधिकारियों से कहा है कि होलिका दहन से पहले जगह जगह पुलिस एवं दंडाधिकारियों की तैनाती की जाए। होली में बिहार के परीक्षार्थियों को मिली बड़ी राहत। बिहार के परीक्षार्थियों को कोविड-19 के कारण अक्सर परीक्षा देने के लिए एक जगह से दूसरी जगह पर सफर करने के दौरान काफी परेशानी का सामना करना पड़ता है। पूर्व मध्य रेल बोर्ड की तरफ से संचालित नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों के लिए परीक्षा स्पेशल ट्रेन का परिचालन किया जा रहा है। होली में ज्यादातर ट्रेनों में नो रूम की स्थिति होती है। ऐसे में एनटीपीसी परीक्षा स्पेशल ट्रेन अभ्यर्थियों के साथ साथ होली के बाद घर लौटने वाले यात्रियों के लिए भी महत्वपूर्ण होगी। इस ट्रेन की घोषणा के बाद परीक्षार्थियों को समय पर सुविधापूर्ण तरीके से परीक्षा केंद्र तक पहुंचने की चिंता से बड़ी राहत मिलेगी। खबरों की माने तो इन ट्रेनों का परिचालन 1 से 8 अप्रैल तक हर दिन किया जाएगा।
बीते दिन से 3 और शहरों के लिए शुरू हुई उड़ान सेवा। कोविड-19 के कारण विमानों के पहिए पर ब्रेक लग गया था। हालांकि अब धीरे धीरे करके विमानों को पहले की तरह ही परिचालित करवाया जा रहा है। इसी क्रम में बीते दिन से 3 और नए शहर का सीधा जुड़ाव दरभंगा से हो गया है। यह 3 शहर है हैदराबाद, पुणे और कोलकाता। दरभंगा एयरपोर्ट प्रबंधन की तरफ से इस आशय की जानकारी ट्विटर पर साझा कर दी गई है, जिसके परिणाम स्वरूप बीते दिन से दरभंगा से हैदराबाद, पुणे और कोलकाता के लिए फ्लाइट सेवा शुरू हो चुकी है। इसकी बुकिंग पहले ही से जारी थी। एयरपोर्ट के आधिकारिक ट्विटर हैंडल से समर फ्लाइट शेड्यूल जारी करते हुए इसकी जानकारी दी गई थी। बिहार में कोर्ट का फैसला सुन चौंक जाएंगे आप। कोर्ट कचहरी में अक्सर दोषी करार दिए जाने के बाद व्यक्ति को सजा सुनाने का प्रावधान है, लेकिन बिहार बोर्ड की इंटरमीडिएट की परीक्षा प्रथम श्रेणी से पास होने और इंजीनियर बनने की ललक देखकर मारपीट और बाइक चोरी के आरोपित 2 किशोरों को बिहार के बिहार शरीफ जिले के किशोर ने परिषद के प्रधान न्यायाधीश मानवेंद्र मिश्र ने दोष मुक्त करार करते हुए बरी कर दिया है। इंटर परीक्षा में फर्स्ट डिवीजन से उत्तीर्ण होने और सजा माफ होने से होली के मौके पर दोनों किशोरों की खुशी दोहरी हो गई है। आपको बता दें कि जज मानवेंद्र मिश्र इसके पहले भी ऐसे कई ऐतिहासिक फैसला सुना चुके हैं। वहीं अपने बचाव में दोनों ने कहा कि किशोरावस्था के कारण भूलवश उनसे 2 साल पहले यह गलती हो गई थी। अब मोबाइल ऐप के माध्यम से रोके जाएंगे सड़क हादसे। बिहार में सड़क दुर्घटनाओं पर नियंत्रण करने के लिए मोबाइल एप्लीकेशन का सहारा लिया जाना है। इस एप्लीकेशन की मदद से दुर्घटनाओं की रिपोर्ट तैयार की जाएगी, जिसके आधार पर ही यह तय किया जाएगा कि आखिर इन हादसों के पीछे का कारण क्या था और उस आधार पर ही सुधार की प्रक्रिया की जाएगी। इस सॉफ्टवेयर को इंटीग्रेटेड रोड एक्सीडेंट डेटाबेस का नाम दिया गया है। इंटीग्रेटेड रोड एक्सीडेंट डेटाबेस का प्रयोग के तौर पर सर्वाधिक सड़क हादसे वाले 6 राज्य यूपी के साथ साथ कर्नाटक, राजस्थान, एमपी, महाराष्ट्र और तमिलनाडु में इसे लागू कर दिया गया है। जानकारों की माने तो 15 फरवरी से लागू इस सिस्टम का बेहतर परिणाम आया है। इन राज्यों में सड़क दुर्घटना में काफी कमी देखने को मिली है। बिहार के पंचायतों के लिए राशि हुई जारी। पंचायत चुनाव की तारीख को लेकर फिलहाल कोई अपडेट तो सामने नहीं आई है, लेकिन पंचायत के लिए बड़ी राशि आवंटित कर दी गई है। पंचायत राज विभाग ने इसको लेकर पत्र जारी कर दिया है, जिसके परिणाम स्वरूप सबसे अधिक राशि मुखिया को मिलने वाली है। इसके बाद पंचायत समिति और तीसरे नंबर पर जिला परिषद को राशि दी जाएगी। 15वें वित्त आयोग की अनुशंसा के आलोक में वित्तीय वर्ष 2020-21 में केंद्र सरकार से प्राप्त अनुदान टाइट के द्वितीय किश्त जारी कर दी गई है। इसके तहत त्रिस्तरीय पंचायती राज संस्थाओं के लिए पत्र में इसका उल्लेख किया गया है कि कुल राशि का 70% ग्राम पंचायत और 20% पंचायत समिति और जिला परिषद को 10% के अनुपात में वितरण किया जाना है। फास्टैग की मदद से अब शराब तस्कर पर कसी जाएगी नकेल। बाहर से आने वाले शराब तस्करों पर अब नकेल कसने की तैयारी हो रही है। मात्र एक सप्ताह से 10 दिन के भीतर ही तस्कर अपना रूट और पैटर्न दोनों बदलते नजर आ रहे हैं। रास्ता बदलने के साथ साथ वाहन के प्रकार और छुपाने का तरीका भी बदल दिया जाता है। उत्पाद विभाग के अधिकारी बताते हैं कि शराब तस्करी को ब्रेक करने के लिए फास्टैग को भी अपना हथियार बनाने की कोशिश की जा रही है। उत्पाद विभाग की कोशिश है कि फास्टैग से निबंधित वाहनों को भी नजर रखा जाए। ऐसे में निबंधित वाहनों को पकड़ने में आसानी होगी। विभाग के अधिकारियों के अनुसार शराब तस्कर अब अपने ट्रक और बड़े वाहनों को छोड़कर छोटे वाहनों में तस्करी को अधिक घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं।
सभी निजी आईटीआई में बायोमेट्रिक अटेंडेंस से जुड़ेगा स्टूडेंट का आधार। श्रम संसाधन विभाग ने निजी आईटीआई में पढ़ने वाले सभी छात्र छात्राओं के बायोमेट्रिक अटेंडेंस को आधार से जोड़ने का निर्णय लिया है, जिसके बाद राज्य के निजी आईटीआई के छात्र बिना क्लास के परीक्षा में नहीं बैठ पाएंगे। विभाग की माने तो निजी आईटीआई में दूसरे राज्यों से छात्र छात्राओं का नामांकन लिया जा रहा है, लेकिन लो क्लास नहीं कर रहे हैं, उनके लिए 80% बायोमेट्रिक अटेंडेंस को अनिवार्य कर दिया गया है, ताकि बिना क्लास किए कोई भी छात्र परीक्षा में नहीं बैठे। इसके साथ ही विभागीय समीक्षा बैठक जून में आयोजित करवाई गई है, जिसमें देखा जाएगा कि किस आईटीआई में कितने छात्र मौजूद है और उनका अटेंडेंस बायोमेट्रिक सिस्टम के अनुसार कितना है। उसके बाद छात्र को परीक्षा टिकट दिया जाएगा। बिहार में अब 100 वर्ग फुट की छत पर भी होगी बागवानी। लोगों को घर में ही खेती करने के लिए प्रेरित करने की शुरुआत कर दी गई है, जिसके तहत छत पर बागवानी योजना में सरकार बड़ा बदलाव करने जा रही है। कृषि विभाग की योजना को यदि सरकार से मंजूरी मिल जाती है तो वो लोग भी बागवानी कर सकेंगे जिनके घर की मात्र छत 100 वर्ग फुट की है। वहीं अभी 300 वर्ग फुट की छत के लिए योजना बनाई गई है। इनमें इकाई पर 50,000 रुपए खर्च आते हैं। लाभार्थी पहले 25,000 जमा करते हैं, इसके बाद सरकार 25,000 और जोड़कर एजेंसी 50,000 देती है या एजेंसी की छत पर पूरा सेटअप तैयार किया जाता है। इसलिए केवल आपको ऑनलाइन आवेदन करना होगा और आने वाले दिनों में 100 से 200 वर्ग फुट की छत वाले भी इसका लाभ ले सकेंगे। बिहार में भूजल स्तर की स्थिति बताई गई ठीक। देश में भूजल स्तर की स्थिति ने सरकार की चिंता बढ़ा दी है। इसको लेकर हाल ही में केंद्र सरकार की तरफ से सभी राज्यों के भूजल स्तर को लेकर आंकड़े जारी किए गए हैं, जिसके तहत भूजल इकाई को चुना गया है। वहां जल स्तर को सुरक्षित, संवेदनशील, अति संवेदनशील जैसे इकाइयों के आधार पर बांटा गया है। बता दें, अगर हम बात बिहार की करें तो बिहार में 81% भूजल इकाइयां सुरक्षित है। वहीं सबसे चिंताजनक राज्यों की स्थिति की बात करें तो इसमें पंजाब का नाम शामिल है। पटना सदर अंचल को 3 भाग में बांटने की शुरू हुई तैयारी। पटना में बदलाव की लहर चल रही है। पटना में बदलाव की लहर देखने को मिलने वाली है। खबरों की माने तो पटना सदर अंचल को 3 भागों में बांटने को लेकर तैयारी शुरू हो चुकी है। जिला प्रशासन ने इसको लेकर राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग को प्रस्ताव भी जारी कर दिया और होली के बाद इस पर फैसला भी आने की उम्मीद जताई जा रही है, जिसके बाद कैबिनेट की मुहर लगने के बाद इस पर अमल किया जाएगा। जिला प्रशासन की तरफ से जो प्रस्ताव भेजा गया है उसके मुताबिक पटना सिटी अंचल में कंकड़बाग, अजीमाबाद सिटी और बांकीपुर का इलाका रहेगा, जबकि सदर अंचल में पाटलिपुत्र का इलाका रहेगा। अंचल पुनर्गठन के बाद पटना में 3 अलग अलग गजल काम करेंगे। 12वीं के बाद 10वीं के परिणाम आ सकते हैं अगले महीने। बिहार बोर्ड की 12वीं के परिणाम को समय पर जारी कर दिया गया है। वहीं अब 10वीं के परिणाम को जारी करने की तैयारी हो रही है। खबरों की माने तो होली के बाद बिहार विद्यालय परीक्षा समिति मैट्रिक परीक्षा का परिणाम जारी करने में जुट गया है। उम्मीद जताई जा रही है कि 6 से 7 अप्रैल के बाद मैट्रिक के परिणाम की घोषणा की जा सकती है। हालांकि यह आधिकारिक सूचना नहीं है।
राजद नेता और कार्यकर्ताओं ने होली खेलने से किया इनकार। होली का त्योहार आज है, लेकिन आज राजद नेता और कार्यकर्ता ने इस साल होली खेलने वाले होली को मना कर दिया है, जिसके तहत राजद कार्यकर्ताओं और नेताओं ने यह साफ कर दिया है कि जब तक लालू प्रसाद यादव जेल से बाहर नहीं आएंगे तो होली नहीं मनाया जाएगा। इसको लेकर बीते दिन सभी कार्यकर्ताओं ने संकल्प भी लिया। कार्यकर्ता की माने तो उनका कहना है कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव किसी भगवान से कम नहीं है। आज वो मुसीबत में है, ऐसे में हम होली कैसे मना सकते हैं। ऐसे में अब पार्टी ने निर्णय लिया है कि जब तक राजद सुप्रीमो बाहर नहीं आ जाएंगे कोई भी वर्कर तब तक अबीर गुलाल को हाथ नहीं लगाएगा। चिराग पासवान पार्टी के प्रत्याशियों के खिलाफ हुए सख्त। चिराग पासवान अब अपने पार्टी के प्रत्याशियों के खिलाफ सख्त होते नजर आ रहे हैं। इसी क्रम में ढिलाई बरतने वाले प्रत्याशियों के खिलाफ उन्होंने बीते दिन कारण बताओ नोटिस जारी कर दिया है। मिली जानकारी के अनुसार चिराग ने ऐसे प्रत्याशियों के खिलाफ यह नोटिस जारी किया है जो बैठक में शामिल होने नहीं पहुंचे थे। यह बैठक 28 फरवरी को आयोजित की गई थी, जिसमें 20 प्रत्याशी शामिल होने नहीं पहुंचे थे। हालांकि अनुपस्थित प्रत्याशियों ने बैठक में नहीं शामिल होने का कोई लिखित कारण पेश नहीं किया था, जिसके बाद ही अब 5 अप्रैल से पहले लिखित रूप से पार्टी केंद्रीय कार्यालय को अनुपस्थित होने का कारण अवगत कराने को कहा गया है। त्योहार को लेकर प्रधानमंत्री मोदी ने की अपील। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने होली के पहले अपने मासिक रेडियो कार्यक्रम मन की बात के तहत देशवासियों को संबोधित किया। अपने 75वें संस्करण के तहत उन्होंने कहा कि कोरोना से लड़ाई का मंत्र जरूर याद रखें, दवाई भी और कड़ाई भी। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि हमारे कोरोना वॉरियर्स के प्रति सम्मान आदर में थाली बजाना, दिया जलाना, आपको अंदाजा भी नहीं है कि कोरोना वॉरियर्स के दिल को ये अंदाज कितना ज्यादा छू गया था। यही कारण है कि हमारे योद्धा भी इतने साल तक बिना रुके डटे रहे। इसके साथ ही उन्होंने त्यौहार के समय सभी लोगों से सावधानी बरतने की बात भी कही। भारत ने रोमांचक मुकाबले में इंग्लैंड को दी मात। महाराष्ट्र क्रिकेट संघ स्टेडियम में बीते दिन भारत और इंग्लैंड के बीच खेले गए तीसरे और अंतिम वनडे मुकाबले में टीम इंडिया ने 7 रनों से शानदार जीत दर्ज की। इसी के साथ भारतीय टीम ने 3 मैचों की वनडे सीरीज 2-1 से अपने नाम कर ली। इससे पहले भारत ने T20 और टेस्ट सीरीज में भी जीत हासिल की थी। इस मैच में टॉस हारकर पहले बैटिंग करने उतरी विराट कोहली की टीम 48.2 ओवर में 329 रनों पर ऑल आउट हो गई, जिसके बाद भारतीय टीम काफी ज्यादा दबाव में आ गई। हालांकि भारतीय टीम के गेंदबाजों ने मोर्चा संभाला और इसके बाद इंग्लैंड की टीम 50 ओवर में 9 विकेट के नुकसान पर 322 रन ही बना पाई, जिसके बाद भारतीय टीम ने सीरीज पर अपना नाम दर्ज किया। होली से पहले शत्रुघ्न सिन्हा का पोस्ट हुआ वायरल। अभिनेता शत्रुघ्न सिन्हा को उनके बेबाक डायलॉग के लिए जाना जाता है। इसी क्रम में उन्होंने हाल ही में होली से पहले अपना एक और ट्वीट जारी किया था, जिसके बाद से उनके इस ट्वीट ने सबका ध्यान अपनी तरफ खींचना शुरू कर दिया है। जारी किए गए इस ट्वीट में शत्रुघ्न सिन्हा ने लिखा है कि यह पूरी तरह से मनोरंजन है और सभी के अच्छे के लिए ही है। WHO ने कोरोना के बढ़ते प्रकोप के कारण इन गानों को पूरी तरीके से बंद करने का फैसला किया है, जिसमें बाहों में चले आ, लग जा गले, छू लेने दो नाजुक होठों को, होठों से छू लो तुम, सांसों को सांसों से मिलने दो जरा, पास वो आने लगे जरा जरा, तुम पास आए यूं मुस्कुराए जैसे गाने शामिल है।
गूगल ने लॉन्च किया एक नया ऐप। गूगल अपने यूजर के लिए समय समय पर नए नए एप्लीकेशंस को रोल करता रहता है। इसी क्रम में गूगल ने हाल ही में एक बार फिर से एक ऐसे एप्लीकेशन को रोल किया है जिसके इस्तेमाल से आप बिना इंटरनेट कनेक्शन किसी भी रेस्टोरेंट में सीट बुकिंग और मूवी टिकट बुकिंग कर सकते हैं। इस ऐप का नाम वाईफाई नॉन स्कैन है। इसका इस्तेमाल बड़ी मात्रा में डेटा शेयर करने के लिए किया जा सकता है। जानकारों की माने तो इसको फिलहाल प्ले स्टोर पर लॉन्च करने की तैयारी हो रही है। हालांकि अभी इसे डेवलपर्स, वेंडर्स और यूनिवर्सिटी के लिए रिसर्च, डेमोन्स्ट्रेशन और टेस्टिंग टूल के तौर पर ही डिजाइन किया गया है ताकि ऐप के माध्यम से एक्सपेरिमेंट किया जा सके। गूगल की माने तो यह ऐप पूरी तरह से सुरक्षित है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कॉमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है श्वेता रॉय, प्रदीप, नवीन कुमार, असलम राज, प्रिया रंजन, आतिक खान, नितेश कुमार, सरवन कुमार, सर्वेश यादव, ज्ञानचंद पासवान, शंभू शर्मा, ओमकार सिंह, रोहित कुमार राज, आलोक राज, शशि भूषण, मोहित कुमार। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार आज होली के मौके पर आप सभी बिहारवासियों को क्या संदेश देना चाहेंगे? अपने जवाब हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।